Professor Kalinga में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं FC Goa, जो कि लास्ट दो सीजन में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही और लास्ट सीजन में तो आपने देखा ही देख ही लिया होगा कि FC Goa को कोई ज्यादा सीरियसली नहीं ले रहा था और उन्होंने अपनी मैनेजर जो है चेंज किया और जो चेंज किए भाई मैनोलो को लेके आए, मतलब I respect him as the next Indian coach. और वो जब आ गए मुझे लग रहा था कि ये टीम को एक बेहतरीन टीम बनाएंगे। उन्होंने कुछ साइनिंग किया जो कि बहुत ही एवरेज साइनिंग था। उदंता सिंह को ले लो, राउलिन ब्रोजेस को ले लो, रेनेरी को ले लो, विक्टर को ले लो, आप जो भी साइनिंग उन्होंने किया उतना हाई प्रोफाइल साइनिंग नहीं किया है, बट साइनिंग जो किया है उन्हें उनके हिसाब से जो चाहिए उस हिसाब से उन्होंने साइनिंग किया और Jhingran is one of the best signing he is having और एक डिसेंट स्क्वाड बनाया। बट उन्होंने जब इंटरव्यू लिया गया उन्होंने ये बात बोल दिया था कि भाई डूरंड कप में मैं जीतने के लिए जा रहा हूं, मैं ऐसे गेम खेलने के लिए जा रहा हूं। और उन्होंने ऐसा ही कुछ किया, उन्होंने सेमीफाइनल तक गया और Mohun Bagan के अगेंस्ट में जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया 62% against one of the best team in India Mohun Bagan at Kolkata. और क्या चाहिए, what else you need. Mohun Bagan ने ये मैच तो जीत लिया बट दिल FC Goa ने जीता, Manolo Márquez ने जिताया। सच बोल रहा हूं, he has done a proper footballing you know culture जो है FC Goa में उन्होंने डाल दिया है। बट आज वो हम बात करेंगे कि भाई उनकी स्क्वाड डेप्थ क्या है और कौन से कौन से प्लेयर कौन से लेवल पे खेल सकते हैं और इस टीम को हम isl में किस लेवल पे देख रहे हैं और फेडरेशन कप में भी किस तरीके से खेलेंगे और इनकी सबसे बढ़िया साइनिंग कौन है और सबसे की प्लेयर कौन है। सो, पहले बात करूंगा कि कीपर तो अपना धीरज सिंह है, बहुत ही बढ़िया कीपिंग करते हैं एंड उन्होंने कल भी जो नो मैच था Mohun Bagan के साथ और पूरी डूरंड कप में उन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा किया है। उनकी लेटेस्ट साइनिंग जो है जय गुप्ता, वो बहुत ही बढ़िया साइनिंग है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था कि ये बंदा पोर्तुगल और स्पेनिश मतलब लालीगा में खेला हुआ बंदा है और उसके बाद ये यहाँ पे आया, लेफ्ट फुटेड सेंटर बैक है, बट क्या परफॉर्मेंस है भाई, बॉल पे वो कॉन्फिडेंस है, क्रॉसेस क्या है, ही कंट्रोल कितना अच्छा है, मतलब he is a very good signing. और एक उन्होंने साइनिंग किया ए लीग से जिनकी पासिंग एक्यूरेसी 90% है, उनकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रही है ऑस्ट्रेलिया लीग में, वो है पॉल। पोलो की परफॉर्मेंस हमने ए लीग में देखा है, बहुत ही अच्छा रहा है और देखते हैं कि india में कितना अच्छा कर पाएंगे क्योंकि पासिंग एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ प्लेइंग अंडर मार्कोस। संदेश जिगनन मतलब अभी क्या बोल सकते हैं, दीवर ऑफ india, और वो अभी है बट डूरंड का भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, but still Jhingran will be the key player in the defence. Hyderabad FC की परफॉर्मेंस ओडीआई के ऊपर डिपेंड कर रहा था और जब मार्कोस चले गए वो ओडीआई को भी लेके गए क्योंकि उनकी पूरी गेम जो है ना ओडीआई के ऊपर डिपेंड करता ही है, तो इसलिए ओडीआई की परफॉर्मेंस बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है और उनका रोल भी FC Goa में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कार्ल क्या साइनिंग है भाई, कार्ल की साइनिंग तो मतलब MasterClass था। Mohun Bagan से आप कार्ल को साइनिंग करना और Mohun Bagan को भी कहीं ना कहीं डिफेंस में वीक कर देना जैसा है। क्लासिक साइन है, कार्ल मेरे फेवरेट है, one of the favourite in Mohun Bagan, और वो अभी यहाँ पे मूव हो गए। रोलिन एक्सपीरियंस के साथ रहेंगे, रोलिन बोर्जेस india टीम में अभी भी खेल रहे हैं और चांस मिल रहा है उनको। और एक चीज बताना चाहूंगा कि रोलिन है उनके पास, वो डीप लाइंग बॉल, वो कर्ली बॉल, नो अपना नो लाइन ब्रेकर बॉल और डिफेंसिव डिसेंट कर ही लेते हैं, बट हाँ स्लो है बहुत। ब्रेंडन फर्नांडिस नंबर 10, india के नंबर 10 है और, अ, मतलब प्ले मेकर में आप देखोगे india में सैमत से मैं ज्यादा ऊपर इनको रेट करूंगा। विक्टर रॉड्रिगस भाई odisha fc के प्लेयर हैं, बहुत दुख लगा कि उनको FC Goa में हम देख रहे हैं और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है उनका उड़ीसा में, और वही तो थे हमारे क्रिएटर, अब वो अभी वहां पे खेलेंगे, अ, FC Goa में। Noah star, the poster boy of FC Goa, absolutely he is the one. And मैं बोलूंगा उदंता सिंह और विक्टर रॉड्रिगस, ब्रेंडन फर्नांडिस, सबका यही काम रहेगा कि नोहा को बॉल देना है, बाकी नोहा सब काम कर लेगा। और उन्होंने ऐसे ही Mohun Bagan के अगेंस्ट में किया, क्या ही फिनिश था, क्या रन था भाई, किस तरीके से वो स्ट्राइकर का काम भी करता है, डिफेंडर भी करता है, विंग में भी काम करता है, वर्क एथिक्स में कोई डाउट नहीं है। उदंता सिंह, अ, मेहनती प्लेयर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है और चाहिए उनको एक indian विंगर, और उदंता सिंह से और क्या बेटर हो सकता है, तुमको फ्री में मिल रहा है, और क्या चाहिए। मेरा तो you know all money on Noah and Brandon Fernandes, ये दोनों प्लेयर के ऊपर मेरा पूरा मनी रहेगा कि they will be the key player. But Carl को आप ऐसे लाइट मत लो, Carl is going to play very vital role in the midfield. यही है मेरा पूरा FC Goa का squad analysis. Please let me know in the comment कि कौन है एक्साइटिंग यंग टैलेंट जो आप इस बार देखना चाहोगे इन गोवा। मैं तो देखना चाहूंगा जय गुप्ता को, आपका कौन है? Let me know in the comment box. This is for today, जय हिंद।